Hello guys, welcome back to another video. मेरा नाम है मनदीप और फाइनली आज यानी कि तेईस तारीख को apple का ऑफिशियल Online Store हो चुका है इंडिया में start. तो Aaj ki video में हम उसी के बारे में करेंगे बात और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कर सकते हैं उस पर परचेज और क्या कुछ बेनिफिट्स है जो आपको मिलेंगे इस बार ऑफिशियल Online Apple store पर। तो चलिए start करते हैं video के साथ। तो ये कुछ पेज है जो होता है ओपन, जैसे ही आप डालते हैं apple डॉट इन, सबसे पहले इंडियन स्टोर के लिए ये होगा ओपन। और यहाँ पर जो है, जैसे कि मैंने लास्ट video जो बनाई थी official Apple store is here वाली, जिसमें मैंने बताया था कि ये सारे बेनिफिट्स हैं जो आपको मिलेंगे। तो एक बार ज़रा देख लेते हैं कि इसके अलावा अगर हम एक्चुअल में कोई परचेज़ करते हैं तो क्या कुछ बेनिफिट्स हैं जो हमें मिलते हैं। तो सबसे पहले एक बार start कर लेते हैं आईफोन के साथ ही। तो जैसे अब मैंने क्लिक किया iphones पे और सबसे ऊपर अगर आप देखें तो आईफोन एस ई का आ रहा है, जो कि एक्चुअल में जो है फ्लिपकार्ट या फिर अमेज़ोन पे आपको थोड़ा सा इससे कम प्राइस में मिल जाता है। और साथ ही साथ आपको ट्रेड इन का भी ऑप्शन आ रहा है, eligible smartphone iPhone in fact अगर आप देते हैं तो अप टू 26,500 तक का आपको ट्रेड इन भी मिलेगा। पर चलिए एक बार इसको बाय now करके देखते हैं कि एक्चुअल में कैसा है इसका ओवरऑल एक्सपीरियंस। तो अब जैसे मैंने इस पर किया बाय now और get up to 16,000 off with trade in. और इसमें जैसे सबसे पहले नॉर्मली अगर आपने कभी भी किसी ने अगर बाहर शॉपिंग की है या apple डॉट कॉम देखा है तो सेम जो सेटअप जो ऑप्शंस आपको उसमें दिखते थे वही इसमें दिखेंगे। सबसे पहले ऑप्शन आ रहा है do you have an smartphone to trade in, तो यहाँ पे अभी हम कर देते हैं नो। और उसके बाद ऑप्शन आता है कौन सा वाला फिनिश आपको चाहिए, लेट्स सेलेक्ट प्रोडक्ट रेड और sixty four G B base variant को ही देख लेते हैं। तो ये हो गया सिक्सटी फोर जी बी। अब इसके बाद जो है ऑप्शन आ रहा है आपको नो apple कवरेज और apple केयर प्लस। अब apple केयर प्लस जो अभी तक हमारे इंडिया में मिलता था वो मिलता था 4500 का सभी iphones के लिए, अगर किसी ने परचेज़ किया है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी किया हुआ है एक बार आईफोन 6 के लिए। तो यहाँ पर 4500 का मिलता था, लेकिन वो सिर्फ एक महीने के लिए होता था। बट अगर आप अब apple के ऑफिशियल स्टोर से apple केयर प्लस लेते हैं तो उसमें आपको ये सब बेनिफिट्स मिलेंगे, जिसमें कि आपको आईफोन तो पूरा का पूरा कवर मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ आपको एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन भी मिलेगी, जो कि बहुत ही अच्छा एक बेनिफिट है। बट अभी के लिए फ़िलहाल इसको कर देते हैं इग्नोर और आगे बढ़ते हैं ऐड टू बैग पे। तो अब ये दिखा रहा है कि अगर कोई एक्सेसरीज आप परचेज़ करना चाहते हैं आईफोन एस ई की या कोई और भी, तो अभी के लिए इसको कर देते हैं स्किप। और स्किप करने के बाद जो बैक टोटल 42,500, अब क्लिक करते हैं चेकआउट पे। तो अब इसमें ऑप्शन है कि या तो आप एज अ गेस्ट यूज़र कर सकते हैं, जिसमें कि आपको जो है कोई apple आईडी क्रिएट करने की नीड नहीं है, या फिर आप अपनी apple आईडी भी डाल सकते हैं। लेट्स ट्राई गेस्ट, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे भी होंगे जो शायद फर्स्ट टाइम apple का कोई प्रोडक्ट परचेज़ करेंगे तो वो एज ए गेस्ट भी परचेज़ कर सकते हैं। अब इसमें जो है पिन कोड आ रहा है ऊपर, यहाँ पे आपका पिन कोड आ जाएगा और उसी के नीचे जो है ये आ रहा है delivery expected twenty fifth to twenty ninth of September. अब इसमें जो है ये डिलीवरी की टाइम इन्होंने मेंशन की हुई है। तो चलिए एक बार बढ़ते हैं आगे।
तो इस पेज पे आपको जो है अपनी डिटेल्स फिल करनी होगी, एड्रेस और ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर। तो ये सब फिल करने के बाद आप जो है इसको आगे करेंगे कंटिन्यू टू पेमेंट। जैसे ही आप अपनी डिटेल्स फिल करते हैं उसके बाद आपको मिलेंगे ऑप्शन पेमेंट के, जिसमें कि आपको credit card, debit card, net banking, UPI और कैश ऑन डिलीवरी भी है, बट वो इस वाले पर्टिकुलर डिवाइस शायद iphones के लिए नहीं है। तो ये कुछ ऑप्शन है जो आपको मिलेंगे। और लेट सपोज अगर हम करते हैं क्रेडिट कार्ड चूज़, तो उसमें अगर आप देख सकते हैं तो आपको ऑफर भी मिलेगा get up to six percent cashback with HDFC bank credit card and debit card. तो अगर इसकी डिटेल में जाके इसको देखा जाए तो आपको get up to six percent cashback up to ten thousand rupees on all orders over twenty thousand nine hundred. तो आपको जो है ये मिलेगा कैशबैक सिक्स परसेंट तक का अप टू टेन थाउजेंड, बीस हज़ार नौ सौ से ऊपर की अगर कोई भी परचेज आप करते हैं उस पर। और ये है सिक्सटीन अक्टूबर तक है ये ऑफर। तो चलिए एक बार इसको कर लेते हैं कैंसिल और let's try credit card on delivery एक बार, क्योंकि मैं एक्चुअल में ऑर्डर नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ एक बार आपको प्रोसेस दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से आप कर सकते हैं। तो ये जैसे कि आप देख सकते हैं ready to place order, let's make everything right. तो यहाँ पर इसकी शिपिंग की डिटेल आ रही है, आईफोन एस ई प्रोडक्ट रेड, और उसी के साथ साथ नीचे आपका आएगा एड्रेस और नीचे आपका पेमेंट मेथड और ये फाइनल। इसके बाद आपको करना क्या है, आपको सिर्फ ये टर्म्स एंड कंडीशंस पे करना है क्लिक, और उसके बाद जैसे ही आप टच करेंगे प्लेस योर ऑर्डर तो आपका जो ऑर्डर है वो हो जाएगा प्लेस। तो ये है कुछ तरीका जिससे कि आप कर सकते हैं अपना आईफोन ऑर्डर। और अगर इसी के साथ साथ हम अभी जो लेटेस्ट प्रोडक्ट आया है apple वॉच, एक बार ज़रा उसको देख लेते हैं। तो यहाँ से आप जाकर वॉच पे क्लिक कर सकते हैं और वॉच पे क्लिक करने के बाद सिक्स अभी अवेलेबल नहीं है इसलिए वो थोड़ा ब्लर है, और ऐसी जो है वो है अवेलेबल। तो चलिए एक बार ऐसी पर ही करते हैं क्लिक। तो जैसे ही हमने किया ऐसी पे क्लिक और यहाँ हम जाएंगे बाय नाउ. तो जैसे आप देख सकते हैं बाय नाउ पे जो है नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा है कि आपको कौन सा वाला जो है केस चाहिए विद विच लूप। तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट लूप्स हैं और कलर्स हैं, तो आप कोई भी ले सकते हैं। तो let's see the basic one, सबसे बेसिक वाले को एक बार देख लेते हैं। तो ये जैसे उनतीस हज़ार नौ सौ रुपये की है बेसिक वाली वॉच, और साथ में आपको ई एम आई का भी ऑप्शन मिलता है। तो एक बार ज़रा इसी को प्रोसीड करते हैं। दो ऑप्शन है, forty, forty four, let's go with forty. और जी पी एस, तो सेलुलर के लिए आपको जो है ये पड़ रही है तैंतीस हज़ार नौ सौ की, अदरवाइज़ नॉर्मल विदाउट सेलुलर वाली फोर्टी एम एम आपको पड़ेगी उनतीस हज़ार नौ सौ की। तो अब इसमें सेलुलर में भी अगर आप देखना चाहते हैं तो ये तीन कैरियर्स है जिनको ये करता है सपोर्ट। और एक बार इसको करते हैं आगे प्रोसीड। अगर apple वॉच के साथ आप apple, apple केयर प्लस लेते हैं तो वो आपको पड़ेगा फिफ्टी नाइन हंड्रेड का। तो एक बार करते हैं ऐड टू बैक।
अभी ये कुछ ऑप्शन दिखाएगा डिफरेंट स्ट्रैप्स का, अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो अभी के लिए करते हैं इसको स्किप। और जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मैंने एक आईफोन एस ई किया था इसमें ऐड, तो इस वजह से टोटल इतना दिखा रहा है। बट अगर मैं अभी के लिए आईफोन एस ई को कर दूँ रिमूव तो टोटल हो गया उनतीस हज़ार नौ सौ। और एक बार जाते हैं चेकआउट वाले पेज पे और देखते हैं कि क्या कुछ है payment option iPhone sorry Apple watch SE के लिए। सेम वही करते हैं कंटिन्यू एज गेस्ट। तो इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें जो डिलीवरी है वो भी फाइव टू सेवन डेज़ के लिए आ रही है। और let's go to shipping address. तो अभी आ गया payment page Apple watch S E के लिए। और इसमें जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इसमें भी आपको जो है कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन नहीं है। तो कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन वैसे तो अवेलेबल है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि पहले इन्होंने जब इसके प्रमोट किया था तो उसमें कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन नहीं था। तो कुछ प्रोडक्ट्स पे एलिजिबल जो होंगे उन पे है, बट इस पे नहीं है। apple वॉच और iphones पर कैश ऑन डिलीवरी अभी नहीं है, बट इन फ्यूचर वो भी आ जाएगा। तो ये है पूरा Apple online India store का यूज़र इंटरफेस, जिससे कि आप कोई भी प्रोडक्ट कर सकते हैं ऑर्डर, और सभी प्रोडक्ट्स के बारे में डिटेल जो है वो आपको यहीं पर दिख जाएगी, जैसे कोई भी हो। और जैसे अभी नए जो आईपैड्स हैं, जैसे आईपैड एयर है तो अभी लॉन्च नहीं हुआ है, लेकिन उसकी प्राइसिंग जो है ऑलरेडी आ गई है, फिफ्टी फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड से होगा start अक्टूबर में। और उसी के साथ साथ आईपैड जो नया एट्थ जनरेशन आया वो अभी अवेलेबल है, उसको आप कर सकते हैं परचेज। और आईपैड प्रोज, तो ये सब जो है अभी आपको है ऑप्शन आपके पास डायरेक्ट परचेज करने का apple से, जो कि पहले जब भी आप बाय पे क्लिक करते थे तो उसमें ऑप्शन आता था कि designated sales and service centre, जिसमें वो आपको डिटेल दिखाता था कि कहाँ कहाँ पर apple के ऑथराइज रीसेलर्स हैं। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है सभी apple लवर्स के लिए कि फाइनली apple का जो ऑनलाइन स्टोर है वो हो चुका है इंडिया में start. और अगर आपको परचेज करना है तो आप स्टोर से कर सकते हैं परचेज। डिफरेंट काफ़ी सारे ऑफर्स आपको इस पर मिल रहे हैं और बहुत ही जल्द इस पर स्टूडेंट डिस्काउंट का ऑफर जो है वो भी आईपैड्स पर आ जाएगा, क्योंकि वो apple ने खुद ही अनाउंस किया था कि स्टूडेंट्स के लिए भी वो डिस्काउंट ऑफर्स देंगे। तो एलिजिबल प्रोडक्ट्स पे बहुत जल्दी वो वाले ऑफर्स भी apple लाएगा। तो गाइज अगर ये वीडियो आपको Useful लगी हो तो प्लीज़ channel ko kre Subscribe और इस video को लाइक करें और शेयर करें अपने सभी Friends से। Thank you so much for watching this video guys. Stay safe, take care and good bye.